दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal. राजस्थान सरकार ने बजट पेश किया। बजट पेश होने के बाद जाहिर तौर पर विपक्ष की प्रतिक्रिया आती है और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राजस्थान के, उन्होंने बजट पर प्रतिक्रिया दी। वो प्रतिक्रिया देने के लिए किसी भी चीज का उदाहरण दे सकते थे, किसी भी चीज का जो उन्हें बुरी लगती हो, जो उन्हें नहीं भाती हो, जो उनकी उम्मीदों पर खरी नहीं उतरती हो। लेकिन उन्होंने किस बात को चुना? काली दुल्हन। राजस्थान के भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष का कहना है कि राजस्थान सरकार ने इतना खराब बजट पेश किया कि ऐसा लग रहा है कि किसी काली दुल्हन को ब्यूटी पार्लर में ले जाकर उसको सजा संवार कर रख दिया गया हो।
लीपापोती वाला बजट है और ऐसा लग रहा है कि किसी काली दुल्हन को ब्यूटी पार्लर में ले जाके उसको अच्छे से उसका श्रृंगार करके पेश कर दिया गया हो। इससे ज्यादा बजट में इसमें मुझे कुछ लगता।
काली दुल्हन, समझ रहे हैं ना आप? अगर इस बयान को बहुत ही ऊपर ऊपर से देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये, ये बयान ना महिला विरोधी बयान है, एक औरत पर यह बयान किया गया कि देखिए एक काली औरत को सजा संवार कर दुल्हन बनाकर ब्यूटी पार्लर में प्रेजेंटेबल बनाया जाता है। लेकिन मेरे हिसाब से ये बयान रंगभेदी बयान है। हम में से बहुत सारे लोग हैं जो विदेश जाते हैं और विदेश जाकर इस बात की शिकायत करते हैं कि देखो गोरे जो है ना हमारे साथ भेदभाव करते हैं क्योंकि हमारा रंग काला है, लेकिन हम तो अपने भीतर अपने लोगों के बीच भेदभाव करते हैं। अरे अब तो वो काले से गोरा बनाने वाली क्रीमें जो होती थी उन्होंने तक अपने नाम बदल दिए अपने पाप धोने के लिए कि सालों से जो हम नाम इस्तेमाल कर रहे थे वो रंग भेदी था। ऐसी बहुत सारी एक्ट्रेसेस हैं, ऐसे बहुत सारे एक्टर हैं, न केवल भारत में बल्कि दुनिया भर में, जो फेयरनेस क्रीम को इंडोर्स नहीं करते क्योंकि उनके हिसाब से किसी भी इंसान के रंग के आधार पर भेद करना सबसे ज्यादा वाहियात और सबसे ज्यादा क्रूर किस्म का भेदभाव हो सकता है। बेसिक भेदभाव है जिसके खिलाफ दुनिया के लोकतंत्रों में आवाज उठती रही है, उठती है। लेकिन भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राजस्थान से कहते हैं कि राजस्थान का बजट इतना खराब है कि मानो किसी काली दुल्हन का ब्यूटी पार्लर में रंग रोपण कर कर उसे लोगों के बीच रख दिया गया हो। आप राजस्थान भाजपा अध्यक्ष satish poonia के ऐसे बयान पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स पर राय जरूर दीजिएगा। और दोस्तों, हमारा चैनल इस वक्त बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहा है। पुरानी तमाम वीडियोस डिलीट होने के बाद हमारी व्यूअरशिप और नीचे गिर गई है, इसीलिए हम आपसे सपोर्ट की आ, मांग करते हैं। कृपया करके न केवल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्वाइन कीजिए, बल्कि हमारी वीडियो ज़रूर देखिए, शेयर भी कीजिए, ताकि हमारी व्यूअरशिप एक बार फिर से वापस आ पाए और हम एक बार फिर से अपने पैरों पर खड़े हो पाएँ। शुक्रिया।